अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं instant barfi की रेसिपी। तो ये होममेड barfi है, इसका टेस्ट बिल्कुल बाहर के जैसी barfi का आता है और घर के ही सामानों से, चीज़ों से ये बहुत आसानी से बन जाती है। तो इनके लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो हम चा, हमें चाहिए ये एक कप milk powder है। तो ये milk powder बहुत आसानी से मिल जाता है, सैशे आते हैं इसके टेन टेन रुपीज़ के, वो चाहे तो आप वो ले लें, चाहे तो इसका डब्बा आता है नेस्ले का और अमूल का। तो आप डेयरी वाइटनर मत लीजिएगा, milk powder ही लीजिएगा। तो जितना milk powder है उतना ही डेसिकेटेड coconut यानी गरी का बुरादा हम लेंगे और उसका हाफ़ कप पिसी हुई चीनी, या बूरा भी ले सकते हैं, लेकिन ये नॉर्मल चीनी है जिसको हमने पीस लिया है। और ये आधा कप दूध है, तो जितना हमें ज़रूरत हो कि उतना हम डालेंगे, एकदम से ही पूरा दूध नहीं डालेंगे। ये पिसी हुई छोटी इलायची और ये गार्निशिंग के लिए कुछ बादाम। तो चलिए इसको फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम इसमें गरी का बूरा डालेंगे, milk powder, चीनी और ये इलायची का पाउडर। इन सबको डालकर और थोड़ा थोड़ा दूध डालकर पहले हम इनको सब चीज़ों को मिला लेंगे। और फिर बिल्कुल थोड़ा थोड़ा दूध डालकर इनको मिक्स करना शुरू करेंगे। एकदम से दूध मत डालिएगा क्योंकि ये बहुत जल्दी बाइंड हो जाता है। दूध अगर ज़्यादा होगा तो ये गीला होने का चांसेस है। तो देखिए हमारा बैटर बन के तैयार है, बस हमें इतना ही सॉफ्ट रखना है इसको। तो इसके लिए देखिए हमने जो दूध लिया था उसका आधा दूध लगा है। तो ये हाफ़ कप वाला कप था, उसमें से भी आधा कप दूध था जिसमें से आधा कप लगा है और इतना बच गया है। तो करीब इसमें तीन तीन टेबल स्पून दूध लगा होगा। तो दूध बहुत कम ही डालना है क्योंकि एकदम से गीला हो जाता है ये। तो इस बैटर को हम दस मिनट रेस्ट करते हैं, फिर इसका एक शेप देते हैं इसको। तो देखिए दस मिनट के रेस्ट के बाद इसको हमने प्लेट पर निकाल लिया है। अब इसको हम एक प्रॉपर शेप देना शुरू करते हैं। तो इसको आपको जितना थिक रखना हो, ये जितना पतला रखना हो, उस हिसाब से आप इसको शेप दे लीजिएगा। देखिए इसको हमने एक शेप दे दिया। अब इसके ऊपर हम डेसिकेटेड coconut थोड़ा रख देते हैं। ये आपके ऊपर है कि आप इसके ऊपर क्या लगाना चाहते हैं, वो टोटली ऑप्शनल है। आपको जो अच्छा लगे वो आप लगाएं, जो आपके पास अवेलेबल हो। मेरे पास जो चीज़ें थी वो हमने लगा दी। ये बहुत इंस्टेंट बनने वाली मिठाई है। अगर अचानक आपके घर कोई मेहमान आने वाले हों तो बस इसको दस मिनट में आप तैयार कर सकते हैं। और इसको इसके पीछे के हिस्से से हम थोड़ा दबा देंगे ताकि ये चीज़ें अंदर चली जाएं। अब इनके पीसेस कट कर लेते हैं हम। तो इसके पीसेस हम कट कर लेते हैं। तो लीजिए बन के तैयार है हमारी instant barfi. इसकी थिकनेस भी हम आपको दिखाते हैं। देखिए बस आप वो आप टोटली आपके ऊपर है कि आप इसको कितना मोटा रखना चाहते हैं, कितना पतला, लेकिन ये थिकनेस बिल्कुल परफेक्ट है। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और फैमिली में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।